जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी मित्रों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बंगाल शैली से संबंधित प्रमुख कलाकार के रूप में शारदा चरण उकील के बारे में बताऊंगा, जो कि बंगाल शैली के प्रमुख कलाकार रहे हैं और इनसे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों अभी जो भी कला से संबंधित एग्जाम होने वाले हैं, जैसे UP TGT, PGT, KVS, NVS, DSSSB, NET, JRF, सभी कला से संबंधित एग्जामों के लिए ये महत्वपूर्ण है। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। शारदा चरण उकील, इनका जो समय है 1888 से लेके 1940 ईस्वी के बीच है। ये शारदा चरण उकील का ये चित्र है, आप देख लीजिए ध्यानपूर्वक। शारदा चरण उकील जो कि बंगाल शैली के प्रमुख कलाकारों में इनका नाम आता है। शारदा चरण उकील जो है एक चित्रकार के साथ एक अभिनेता के रूप में भी जाने जाते हैं। तो ये शारदा चरण उकील का अभिनेता के रूप में ये चित्र है, ये फोटो है, आप देख लीजिए। इन्होंने the light of Asia Prem Sanyas नामक चलचित्र में इन्होंने शुद्धोधन का रोल किया था। ये इस फिल्म में जो कि गौतम बुद्ध के जीवन को दिखाया गया है, उसमें इन्होंने शुद्धोधन का रोल किया था। शारदा चरण उकील, इनका जो समय है 1888 से 1940 ईस्वी के बीच। शारदा चरण उकील का जन्म कब व कहाँ हुआ था? तो 1888 में इनका जो जन्म है ढाका जिले में हुआ था, और जो कि ये बांग्लादेश के अंतर्गत आता है। शारदा चरण उकील का संबंध कहाँ से है? तो इनका नई दिल्ली से इनका संबंध है। शारदा चरण उकील के कला गुरु कौन थे? तो अवनी बाबू या अवनी नाथ टैगोर। इनके कला गुरु कौन थे? अवनी नाथ टैगोर, जिनसे इन्होंने कला की शिक्षा ली थी। उकील प्रसिद्ध चित्रकार के अलावा और क्या थे? तो ये बंगाली अभिनेता थे। हमने आपको पहले ही बताया कि ये एक अभिनेता के रूप में भी जाने जाते हैं। प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार जिसकी चित्रशाला बौद्ध विहार सी प्रतीत होती है, तो कौन है? शारदा चरण उकील। शारदा चरण उकील के भाइयों का नाम क्या था? तो ये इनके भाइयों का नाम है वारदा उकील और दूसरा रड़दा उकील। तो इनके भाई हैं ये।
बंगाल शैली का कौन सा कलाकार चित्रकार के अलावा अभिनेता भी था? शारदा चरण उकील, हमने आपको पहले ही बताया है। शारदा चरण उकील ने कला की शिक्षा किसके सानिध्य में प्राप्त की? तो अवनींद्रनाथ टैगोर के सानिध्य में। शारदा चरण उकील ने कला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? तो कोलकाता आर्ट्स कॉलेज से, अवनींद्रनाथ टैगोर से। आपके बेटे शांतनु उकील किस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं? तो शारदा चरण उकील जो है उनके बेटे का क्या नाम है? शांतनु उकील, और ये चित्रकला के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं। किस बंगाल शैली के कलाकार ने दिल्ली से रूप लेखा पत्रिका की शुरुआत की? किसने की थी? शारदा चरण उकील। रूप लेखा पत्रिका के बारे में अभी मैं आपको बताऊंगा, चित्र को दिखाऊंगा। तो ये इन्होंने नई दिल्ली से इसकी शुरुआत की थी। वर्तमान समय में रूपलेखा पत्रिका का प्रकाशन कौन सी कला संस्था कर रही है? तो आईफेक्स नई दिल्ली द्वारा ये पत्रिका का प्रकाशन किया जाता है। शारदा चरण उकील चित्रकार के साथ साथ और किस लिए प्रसिद्ध थे? तो ये अभिनेता के रूप में। उकील ने Sharda Charan school of arts की स्थापना कब व कहाँ की थी? तो 1926 में इन्होंने नई दिल्ली में शारदा चरण उकील आर्ट्स कॉलेज की इन्होंने स्थापना की थी। किस चित्रकार के निर्देशक फ्रेंच ऑस्टन की film the life of Asia 1925 में राजा शुद्धोधन के पात्र का अभिनय किया था? तो किसने किया था? राजा शारदा चरण उकील ने किया था। तो हमने आपको पहले ही बताया इन्होंने शुद्धोधन का रोल किया था, जो कि बुद्ध के जीवन पर आधारित है ये film the light of Asia. India House जो कि लंदन में भित्ति चित्रकारी किस कलाकार ने की थी? तो किसने की थी? जो रड़दा वकील हैं, शारदा चरण उकील के भाई, उन्होंने की थी। रड़दा उकील द्वारा चित्रित प्रसिद्ध चित्र आंख मिचौल मिचौली कागज पर जल रंग में बना है, ये कहाँ संग्रहित है? आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में ये संग्रहित है। शारदा चरण उकील की मृत्यु कब व कहाँ हुई थी? तो 1940 में इनकी मृत्यु नई दिल्ली में हो गई थी। इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं, अब हम उसे देख लेते हैं। प्रमुख चित्र में कौन-कौन से इनके चित्र हैं? बुद्ध के जीवन पर आधारित चित्र श्रृंखला इन्होंने बनाई थी। साइकिल ऑफ लाइफ, जीवन चक्र जिसे बोलते हैं, कागज पर जल रंग में बनाया गया है 1923 ईस्वी में। घड़े के साथ महिला कागज पर वाश एंड टेम्परा विधि से बनाया गया 1921 में, और ये राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। अर्जुन का युद्ध से विमुख होना, तो ये कागज पर जल रंग से बना है 1930 में। स्वर्गीय राजा जोगिंदर सेन, मंडी, हिमाचल प्रदेश।
तो अर्जुन का युद्ध से विमुख होना, इस चित्र के बारे में अभी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। ईद का चांद, जटायु की मृत्यु, राधा कृष्ण, कुंती और कर्ण, सीता और अग्नि प्रवेश, गोवर्धन धारण, बसंत, जर्जर भिखारी, संदेश, ये कुछ इनके प्रमुख चित्र हैं। तो इनका एक बहुत ही फेमस चित्र है जो अक्सर KVS, NVS, DSSSB कला से संबंधित एग्जामों में ये चित्र पूछा जाता है। इस चित्र का नाम है Arjun dies from war, English में उसे बोलते हैं और हिंदी में अर्जु-, अर्जुन का युद्ध से विमुख होना। तो ये चित्र आप देख लीजिए, यहाँ पर ये चित्र है, बहुत इंपॉर्टेंट चित्र है। अक-, अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है, अर्जुन का युद्ध से विमुख होना। KVS और NVS के एग्जामों में अक्सर क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ पर आप देखिए, नेम क्या है, नाम क्या है इस चित्र का, Arjun dies from war, Arjun का युद्ध से विमुख होना। पेंटर कौन है, शारदा चरण उकील द्वारा ये बनाया गया है। मीडियम, इसका मीडियम क्या है, ये पेपर पर बनाया गया है और ये कब बना है, 1930 ईस्वी में बनाया गया है। इसका समय क्या है, मॉडर्न समय में ये बनाया गया है। स्केच, इसका ये क्या है, स्केच है, एक प्रकार का रेखा चित्र है। और ये ड्रॉ लाइन और पेपर, ये पेपर पर रेखा चित्र बनाया गया है। और ये collection, personal collection of artist, ये आर्टिस्ट के पर्सनल कलेक्शन में है। इस चित्र के बारे में अब हम जान लेते हैं कि ये क्या चीज़ है। ये यह पेंटिंग बंगाल शैली के कलाकार शारदा चरण उकील द्वारा 1930 ईस्वी में बनाया गया है। यह चित्र लयात्मक रेखाओं द्वारा काले रंग से सफ़ेद पेपर पर बनाया गया है। तो याद रखिएगा, ये रेखांकन एक प्रकार का काले रंग से बनाया गया है और ये सफ़ेद पेपर पर काले रंग से बनाया गया है। सामान्यतः ये रेखाएं तैलीय चित्र का प्रभाव उत्पन्न करती हैं। इस चित्र का विषय महाभारत से लिया गया है। तो याद रखिएगा, इस चित्र का विषय क्या है, महाभारत से लिया गया। कुरुक्षेत्र के युद्ध में अर्जुन का मन बहुत दुखी हो गया था क्योंकि उनके सामने सगे संबंधी और गुरु थे। जब महाभारत का युद्ध हो रहा था तो उसका यहाँ पे प्रसंग है। उनके इस संदेह को दूर करने के लिए श्री कृष्ण जी विश्व रूप में सामने आते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे, ये यहाँ पे अर्जुन है जो कि रथ पे हैं और यहाँ पर श्री कृष्ण जी जो हाथ में चक्र लिए हुए हैं और ये अपने विश्व रूप में आते हैं।
श्री कृष्ण का शांत स्वभाव प्रशंसनीय है। उनके चारों हाथों में से एक में सुदर्शन चक्र, दूसरे में शंख, तीसरे में कमल और चौथे दाहिने हाथ में गदा है। यहाँ पर आप देखिए, इनके एक हाथ में देखिए यहाँ पर चक्र है, दूसरे में यहाँ पे शंख है, तीसरे में यहाँ पे आप देखेंगे कमल है जिसे पद्म बोला जाता है, और चौथे में यहाँ पे ये चौथा हाथ जो है यहाँ पे गदा है। और शांत स्वभाव यहाँ पर दिखाया गया श्री कृष्ण जी को। कृष्ण के सामने रथ पर बैठे अर्जुन के दोनों हाथ प्रार्थना की मुद्रा में है। पृष्ठभूमि में बादल के वातावरण को दिखाया गया है। यह एक उत्कृष्ट पेंटिंग है जो कलाकार के निजी संग्रह में है। देखिए यहाँ पर, यहाँ अर्जुन जो है दोनों हाथ को यहाँ पर जोड़े हुए दिखाए गए हैं। ये अर्जुन है और यहाँ रथ पर इन्होंने बैठे दिखाए गए। और यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड में कुछ बादल को भी यहाँ पे बादल बनाए हुए दिखाए गए हैं। तो ये चित्र महाभारत से संबंधित है, एक तरह से आप कह सकते हैं ये रेखा चित्र जो है महाभारत से संबंधित है, महाभारत का प्रसंग है। और श्री कृष्ण जी अर्जुन को समझा रहे हैं, संदेश दे रहे हैं। तो इसे शारदा चरण उकील ने बनाया है। तो एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, एक कला पत्रिका रूपलेखा हमने आपको बताया था, जिसका प्रकाशन जो है शारदा चरण उकील ने दिल्ली में इन्होंने किया था। तो ये रूपलेखा पत्रिका आप देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये रूपलेखा पत्रिका। तो दोस्तों इस तरह से हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में बताए हैं। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।